हेलो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं 10th class में ज्यामितीय आकृतियों में समरूपता के अंतर्गत प्रमेय नंबर 3। मैं हूं Parmanand Patel, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN Patel classes पर। तो आइए देखते हैं प्रमेय 3। यदि दो समांतर चतुर्भुज में संगत कोण बराबर हो तो उनकी सभी भुजाएं एक ही अनुपात में होते हैं, अतः ऐसे समांतर चतुर्भुज समरूप होते हैं। यहां पर जो है इस प्रमेय को हमको सिद्ध करना है। क्या दिया गया है, यदि दो समांतर चतुर्भुज में संगत कोण बराबर हो तो सीधा सीधा जो है हमको दो समांतर चतुर्भुज बनाना है जो जिनके संगत कोण जो है आपस में कैसे होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो सबसे पहले हम दो समांतर चतुर्भुज बना लेते हैं। यह है एक समांतर चतुर्भुज और एक समांतर चतुर्भुज जो है और बना लेते हैं। ये जो है हमारा दो समांतर चतुर्भुज हो गया। इसमें ले लेते हैं A B C D और यहां पर ले लेते हैं P Q R S। ये दो समांतर चतुर्भुज A B C D और P Q R S लिया गया है। यहां पर बोला गया है कि संगत कोण जो है कैसे हैं, बराबर हैं। तो यहां पर ये कोण A कोण P के बराबर, कोण B कोण Q के बराबर, कोण C कोण R के बराबर और कोण D जो है कोण S के बराबर होगा। तो यहां पर हम लिख देंगे समांतर चतुर्भुज ABCD व चतुर्भुज PQRS में कोण A बराबर कोण P, कोण B बराबर कोण Q, कोण C बराबर कोण R और कोण D बराबर कोण S। ठीक, तो यहां पर जो है दो चतुर्भुज में, समांतर चतुर्भुज में संगत कोण को हमने कैसे कर दिया, बराबर कर दिया। अब यहां पर देखते हैं हो तो उनकी सभी भुजाएं एक ही अनुपात में होते हैं। ये हमको सिद्ध करना है। ये हमारा ज्ञात है यानी कि दिया है वाला। अब हम लोग दूसरा पोर्शन इसमें लिखते हैं, सिद्ध करना है।
क्या बोला गया है, उनकी सभी भुजाएं एक ही अनुपात में होते हैं। तो इस कंडीशन में हम बोल सकते हैं AB और PQ का अनुपात। तो लिख देंगे यहां AB बटे PQ, BC बटे QR, CD बटे RS और AD बटे में क्या आना चाहिए, PS। तो ये जो है आपका संगत भुजाओं का अनुपात कहलाएगा। इसको हमको <coughs> बराबर सिद्ध करना है। अब यहां पर जब प्रमेय सिद्ध करना होता है तो कुछ हमें रचना करना पड़ता है, क्योंकि दोनों चतुर्भुज का साइज जो है अलग अलग है, दोनों का शेप सेम है, दोनों समांतर चतुर्भुज हैं, लेकिन दोनों का आकार जो है साइज में एक जो है बड़ा है और एक जो है छोटा है। तो हम एक काम करते हैं, यहां पर जो है AD और AB, या ये भी बोल सकते हैं AB और BC के लंबाई के हिसाब से यहां पर जो है पहले तो हम एक काम करते हैं, SQ को मिलाते हैं, S को Q से मिला दिया गया। तो यहां मैं लिखते जाता हूं, नहीं तो फिर कंफ्यूजन बढ़ता जाता है। रचना में पहला SQS को मिलाया, Q को S से मिलाया, पहला काम। दूसरा, अब यहां पर AD के लंबाई के हिसाब से यहां पर जो है हम एक बिंदु ले लेते हैं, यहां ले लेते हैं A dash, इसके लंबाई के हिसाब से जो है यहां पर ले लेते हैं B dash. इसको मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं, वहां ये हो जाएगा B dash और इसके हिसाब से इधर खींच दिया जाता है, ये हो जाएगा C dash. ठीक, और ये भी ध्यान रखना है ये कोण जितना है उतना ही यहां पर जो है कोण हमारा बनना चाहिए। तो यहां पर हमने क्या किया, PS में एक बिंदु लिए A dash और RS में एक बिंदु क्या लिया गया, C dash. कैसे, AB जो है A dash B dash के बराबर हो जाए और BC जो है B dash C dash के बराबर हो जाए, और ये कोण और ये कोण जो है आपस में बराबर हो जाए। तो यहां पर जो है हम क्या लिखेंगे, PS और RS में, PS व RS में दो बिंदु कौन कौन सा लिया गया है, A dash C dash, A dash C dash इस प्रकार लिया कि ए बी बराबर ए डैश बी डैश व B dash B C बराबर बी डैश सी डैश, तथा साथ में कोण को भी दर्शा देते हैं। कोण बी, कोण DAB, कोण DAB बराबर कोण S A dash B dash, कोण S A dash B dash. ये जो है हमारा रचना कंप्लीट हो गया। तो ध्यान रखना ये AB की लंबाई ए डैश बी डैश के बराबर होनी चाहिए, BC की लंबाई बी डैश सी डैश के बराबर होनी चाहिए, और ये कोण जो है इस कोण के बराबर होना चाहिए। ऐसा जो है हमने रचना में ले लिया। अब इसके बाद जो हमें प्रूव करना है तो उसको हम लिखेंगे किसमें, उपपत्ति। अब देखिए शुरुआत में ही बोला गया है कि ये कोण जो है इस कोण के बराबर है। कोण DAB बराबर कोण SPQ है। कहां से, ये हमको दिया गया है वाले में। समांतर चतुर्भुज ABCD व PQRS में आप देख सकते हैं कोण A बराबर कोण P दिया गया है, तो ये कोण P के बराबर है। और रचना में हमने क्या किया है, ये कोण जो है इसके बराबर कर दिया है, मतलब ये कोण इसके बराबर भी है और ये कोण इसके बराबर भी है। तो निश्चित रूप से ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो यहां पर हमको लिखना पड़ेगा, क्या लिखे इसको, कोण ए बराबर कोण पी दिया है, तो हम इसको लिख लेते हैं कोण DAB बराबर कोण SPQ, कोण DAB बराबर कोण SPQ दिया है। समीकरण 1 डाल दो। अब उसके बाद कोण DAB तथा कोण DAB बराबर कोण SA dash B dash, ये दो, ये कहां से मिला, रचना से। तो समीकरण 1 और 2 से क्या मिलेगा, समीकरण 1 व 2 से ये आपका दोनों लेफ्ट हैंड बराबर हो गए तो राइट हैंड बराबर हो जाएंगे। तो कोण SPQ बराबर कोण SA dash B dash संगत कोण बनेगा, संगत कोण बनेगा। अतः अगर ये जो है आपका एक रेखा ए डैश बी डैश हो गया, एक रेखा PQ हो गया, और ये कोण और ये कोण <coughs> आपस में बराबर हो गए, तो ये संगत कोण बनाएंगे। संगत कोण बनाने की वजह से ए डैश बी डैश और PQ आपस में कैसे हो जाएंगे, समांतर। तो यहां पर हम लिख देंगे अतः ए डैश बी डैश समांतर PQ। अब ये जो है दोनों समांतर हो गया, तो ये आपको त्रिभुज मिलता है SPQ। त्रिभुज SPQ में ये दोनों भुजा कैसे हो गए, समांतर। अब ये दोनों समांतर हो गए तो आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय जो है यहां पर हम लगा सकते हैं। आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय में क्या होता है कि यहां पर जो है एक त्रिभुज है, एक त्रिभुज में दो भुजा क्या हो गए, समांतर। तो ये जो भुजा है दो बिंदुओं में प्रतिच्छेद कर रहा है, तो ये जो है समान अनुपात में विभाजित करेगा। समान अनुपात में विभाजित करेगा का क्या मतलब हो जाएगा, यहां पर जो जो भुजा लिया गया है, यहां पर हम ले सकते हैं PS बटे A dash S, QS बटे B dash S और PQ बटे A dash B dash. क्योंकि यहां पर जो है दो भुजा का तो स्पष्ट दिख रहा है, तीसरा भुजा भी हम ले सकते हैं। तो यहां पर ए डैश बी डैश समांतर PQ होगा, जिससे त्रिभुज SPQ में, त्रिभुज SPQ में आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय से, अब इसका बड़ा भुजा लेंगे तो क्या हो जाएगा, PS बटा छोटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, A dash S बराबर, अब इसमें बड़ा भुजा लेंगे तो कौन सा हो जाएगा, QS। पहले इसको ले लेते हैं, PQ को ले लेते हैं, PQ बटे इसका छोटा कौन सा हो जाएगा, A dash B dash. अब ले लेते हैं QS बटे क्या हो जाएगा, B dash S। समीकरण नंबर हो जाएगा ये आपका 3। अब यहां पर जैसे ही इस तरफ लिया गया त्रिभुज PQS में जैसा लिया गया, सेम ऐसा ही त्रिभुज जो है SQR में भी हमको मिलेगा। उसको हम ज्यादा डिटेल में नहीं बताएंगे। इसी प्रकार त्रिभुज SQR में, SQR में। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो त्रिभुज SQR में क्या आ जाएगा, ये आपका आएगा QR बटे QR का छोटा वाला भुजा हो जाएगा B dash S बराबर, अरे B dash C dash जी, B dash C dash, ये हो गया QR। उसके बाद RS, RS का क्या कौन सा हो जाएगा, S C dash. उसके बाद QS, QS बटे इसका कौन सा हो जाएगा, S B dash या B dash S लिखो, एक ही मतलब है, B dash S। ये हो जाएगा आपका समीकरण नंबर 4। अब देखिए ये जो समीकरण 3 और 4 है, ये तीनों आपस में बराबर हैं, यहां ये तीनों आपस में बराबर हैं, लेकिन लास्ट वाला देखिए QS बटे B dash S, QS बटे B dash S, ये दोनों आपस में बराबर हैं। जब ये दोनों आपस में बराबर हैं तो ये दोनों और ये दोनों भी आपस में कैसे हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो यहां पर जो है थोड़ा सा जगह कम है तो मैं इसको जो है मिटा रहा हूं। तो यहां पर समीकरण 3 व 4 से हमको क्या मिलेगा, समीकरण 3 व 4 से हमको मिलता है PS बटे A dash S बराबर PQ बटे A dash B dash बराबर QR बटे ये B dash C dash और RS बटे S C dash. अब यहां पर जो है इसको आप व्यवस्थित कर लीजिए, कैसे, ये PQ, ये QR, ये RS और ये हो जाएगा आपका PS। तो एक काम करता हूं ना, मैं यहीं पर जो है इसको PS को लास्ट में लिख देता हूं, बराबर हो जाएगा PS बटे A dash S। अब यहां पर जो है आप देख लीजिए PQ बटे A dash B dash दिया गया है, तो ये A dash B dash किसके बराबर है, AB के बराबर है, तो हम यहां पे लिख देंगे AB। QR बटे B dash C dash, ये B dash C dash किसके बराबर है, BC के बराबर है। RS बटे SC dash, ये SC dash जो है किसके बराबर है, CD के बराबर है। और PS बटे A dash S, तो ये A dash S जो है किसके बराबर है, AD के बराबर है। और जो हम सिद्ध करने के लिए लिखे थे पूरा यही है, अंतर केवल इतना था कि इसको ऐसे हमको पलटना पड़ेगा, अंश का हर और हर का अंश। तो यहीं पर हम लिख देंगे या AB बटे PQ बराबर BC बटे QR बराबर CD बटे RS बराबर AD बटे PS। और यही जो है हमको सिद्ध करना था। <clears throat> अब जो है यहां पर देख सकते हैं कि संगत कोण बराबर और संगत भुजाओं का अनुपात भी बराबर। अगर ये दो शर्तों को कोई भी बहुभुज पूरा कर लेता है तो वो दोनों जो है आपस में कैसे हो जाते हैं, समरूप हो जाते हैं। तो इसीलिए यहां पर समांतर चतुर्भुज ABCD और समांतर चतुर्भुज PQRS संगत कोण बराबर और संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होने के कारण दोनों चतुर्भुज जो है समरूप जो है कहलाएंगे। तो इस प्रकार से जो है दो समांतर चतुर्भुज जो है आपस में समरूप होते हैं, ये हमने सिद्ध कर लिया। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।